हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का Highway classes पर। तो आइए आज हम आप लोगों को Father of All subject, जो आपके सब्जेक्ट महत्वपूर्ण सब्जेक्ट जो आप लोग पढ़ते हैं उसके आपको जनक तो पता ही होने चाहिए। और कभी-कभार यहाँ से एग्जाम्स में भी क्वेश्चन उठता है तो वहाँ से वो भी आप क्लियर कर चुके हैं, कर सकते हैं और बेसिक जानकारी भी हमारी मजबूत हो सकती है। बस एक दो तीन मिनट की बात है। आप, हम आपको कुछ जो इम्पोर्टेंट्स हैं और उन पर मैं फोकस कर कर भी बताऊंगा कि भाई ये वाला जो चीज़ है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद भी करनी चाहिए। तो आइए देखते हैं सबसे पहले इतिहास। तो ये क्वेश्चन तो कई बार हर एग्जाम्स में लगभग पूछा जा चुका है कि इतिहास के जनक कौन है। भाई हिस्ट्री, हिस्ट्री ही तो मेन चीज़ है, हिस्ट्री ही तो सारी चीज़ों को हमें जानकारी देती है कि भाई क्या चीज़ हुआ है। आदमी पूछता है कि भाई इतिहास क्या है, इसका इतिहास क्या है जो ये चीज़ घटित हुई है ना, इसके पीछे का इतिहास क्या है। तो चलिए इतिहास को हेरोडोटस ने सबसे पहले लिखकर बताया था, समझाया था, और उनका, उन्हें ही हम लोग इतिहास का जनक मानते हैं, हेरोडोटस। ठीक है, तो ध्यान रखना है ये हमारा इम्पोर्टेंट है, तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। इतिहास हेरोडोटस रहेगा आपका इम्पोर्टेंट। अगला है भूगोल। भूगोल को किसने, भूगोल के जो जनक रहेंगे वो इरेटोस्थनीज रहेंगे, इरेटोस्थनीज रहेंगे भूगोल के जनक। कभी कभार ये भी पूछ सकते हैं, तो आप इसको भी ध्यान रख सकते हो। अगला है नागरिक शास्त्र। नागरिक शास्त्र के जनक कौन है? तो ध्यान रखना है आपको, नागरिक शास्त्र के जो जनक हैं वो बेंजामिन फ्रैंकलिन है। आप इस चीज़ को ध्यान रखें, बेंजामिन फ्रैंकलिन नाम तो सुना ही होगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये जितने भी रेलवे एग्जाम्स है और अदर्स जो भी एग्जाम्स है, साइंस के क्वेश्चन बढ़ता जा रहा है, तो साइंस के जनक आपको जरूरी याद रखने हैं। तो ध्यान रखना है बायोलॉजी, जिसे हम लोग जीव विज्ञान कहते हैं, जीव विज्ञान के जो जनक हैं वो अरस्तु हैं, एरिस्टोटल भी जिनको हम लोग बोलते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं यहाँ पर। नेक्स्ट है जंतु विज्ञान। तो जंतु विज्ञान के जो जनक हैं वो भी आपके अरस्तु ही है और एरिस्टोटल इनको इंग्लिश में कहते हैं। फिर है भौतिकी। भौतिकी के देखो ये जो जनक हैं वो जिनका काफ़ी योगदान रहता है उन्हीं को हम सभी लोग जानते हैं, जनक कह सकते हैं। ठीक है, तो भौतिकी में काफ़ी जो है अल्बर्ट आइंस्टीन है, और आप सभी लोग जानते होंगे कि भाई उनका नाम क्यों नहीं ले रहे हो, जिनकी वजह से बहुत सारे भौतिकी नियम उन्होंने दिए हैं, जैसे गुरुत्वाकर्षण का भौतिकी नियम उन्होंने दिया है और भौतिक में, और बहुत सारे नियम उन्होंने गति के नियम नहीं बनाए हैं जिन्हें हम सभी लोग न्यूटन के नाम से भी जानते हैं, तो उनका भी योगदान यहाँ पर रहता है। भौतिकी अल्बर्ट आइंस्टीन रहेगा। आधुनिक रसायन जो अभी हम लोग पढ़ रहे हैं, लेवोजियर यहाँ पे इनके जनक हो जाएंगे, जिसको हम लोग केमिस्ट्री कहते हैं, मॉडर्न केमिस्ट्री लेवोजियर। जो आजकल हम लोग पढ़ रहे हैं वो मॉडर्न केमिस्ट्री ही पढ़ रहे हैं, तो लेवोजियर आप इसको ध्यान रख सकते हो।
नेक्स्ट है वनस्पति विज्ञान, बॉटनी। भाई इन सभी को एक साथ रखो, ये ये तीनों एक ही हैं जिसे हम लोग जीव विज्ञान के नाम के अंतर्गत कर देते हैं, क्योंकि हाई स्कूल में तो ये अलग रहता है, फिर इंटर में डिवाइड होता है, बीएससी में डिवाइड होता रहता है, तो ये अलग अलग ब्रांचेस बन जाती हैं बहुत ही बड़ी बड़ी। तो वनस्पति विज्ञान थियोफ्रेस्टस हम सभी लोग जानते हैं, वनस्पति में पेड़ पौधों का अध्ययन हम लोग करते हैं, ठीक है, और जीव विज्ञान में जीवों का और जंतु विज्ञान में जंतुओं का, ठीक है। कंप्यूटर ये भी एक तरीके से अब सब्जेक्ट बन चुका है, आप सभी लोग जानते हैं, स्कूलों में ये पढ़ाया जाने लगा है और इंस्टीट्यूट है इसका खुद कॉलेजेस में यहाँ पर इसका कोर्स भी होता है, आप सभी लोग जानते हैं। ओ लेवल और भी बहुत A level, B C A, M C A, master computer applications, ऐसे करके बहुत से हैं। तो कंप्यूटर को चार्ल्स बेबेज ने आविष्कार किया था। आज सभी चीज़ें कंप्यूटर से ही लगभग हैं, जो कि हमारा सब्जेक्ट है गणित। गणित में देख लीजिए आर्किमिडीज हैं, रामान आर रामानुजन का भी नाम सुना होगा, वो भारत से हैं, बहुत ही जो है गणितज्ञ व्यक्ति थे वो भारत के आर्किमिडीज। यहाँ भी ध्यान रखना, आर्किमिडीज का सिद्धांत भी आपने पढ़ा होगा, ठीक है। ज्यामिति है यूक्लिड, अगर आप टेंथ पढ़े हैं तो आपने सबसे पहले ही यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका को जरूर पढ़ा होगा। ज्यामिति में जो इन्होंने दिए हैं यूक्लिड, ठीक है। क्षेत्रमिति भी हमने लिख दिया है, पूछा नहीं जाएगा, पूछा जाएगा ये वाला कंप्यूटर बा कई बार पूछ चुके हैं। गणित के भी नहीं पूछते, ज्यामिति नहीं पूछते, क्षेत्रमिति के भी नहीं पूछते हैं। क्षेत्रमिति के लियोनार्ड डिक्स हो जाएगा। आइए कुछ एक्स्ट्रा यहाँ पर है तो इसको भी देख लीजिए। जो हमारी मातृभाषा है, जो जननी है, सभी भाषाओं की जो जननी है वो संस्कृत है, और संस्कृत को किसने, पाणिनि ने खोजा है, जनक है ये पाणिनि, ठीक है। संस्कृत, हिंदी साहित्य सभी भाषाएं लगभग संस्कृत से ही ओरिजिन हुई हैं, ऐसा माना जाता है। हिंदी साहित्य के जो जनक हैं वो भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं। इन्होंने हिंदी में एक नया इतिहास जो है नई मोड़ दिया था, नया दिशा दिया था, तो इसीलिए हिंदी साहित्य के जनक हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं। और इन्हें काफ़ी किताबें, काफ़ी बुक्स, काफ़ी रचनाएं, काफ़ी इन्होंने लिखा हुआ है। तो ठीक है, इसमें से जो इम्पोर्टेंट थी आप एक पेज पर लिख सकते हैं, जहां पर आप एक बुक ऐसी रखिए जिसमें एक्स्ट्रा जानकारी जो भी हो उसको आप लिखते रहा करो, कहीं से भी मिले तो वो जो अगर आपको इंपॉर्टेंट है। ये ऐसे फैक्ट हैं जो कभी नहीं बदलेंगे, आप पढ़ोगे, आपके लड़के बच्चे पढ़ेंगे, सब पढ़ेंगे इसको, ठीक है, कभी नहीं बदलने वाला है, क्योंकि ऐसा करंट अफेयर तो है नहीं, क्योंकि पिताजी आज हैं वो कल नहीं रहेंगे, वो रहेंगे हमेशा। इतिहास के हो गया, हेरोडोटस तो हो गया, ठीक है। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। और जो भी बच्चे कंपटीशन से जुड़े हुए हैं तो वो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, Highway classes यूट्यूब चैनल को। और मैथ्स वगैरह की काफ़ी पहले से ही लेक्चर पढ़े हुए हैं, कंप्लीट मैथ्स आप सीख सकते हो, ठीक है। तो थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। ओके।